हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू फूर्स मीडिया औक हम बनाने वाले हैं एक यूणिक रेसिपी तो चलिए रेसिपी को स्टाट करते हैं इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यह कड़ाय लीए है अब इसमें थोड़ा सा मस्टरोयड लिया है, अब इसमें मैं डालूंगी थोड़ा सा जीरा, तीन से चार कटी हुई लंबे साइज की प्याज, एक हरी कटी हुई मिर्च, और इसे अच्छे से मैं घून लूगी, अब इसमें एड़ करूंगी थोड़ा सा नमक, जिससे हमारे प्याज जल्दी से सॉफ्ट हो जाएगा, प्याज को हमें सुनेहरा होने तक घूनना है, तो यह देखिए हमारे प्याज अच्छे से भून चुकी है, अब मैं इसमें एड़ कर रही हूँ, मम्री के दाने जिसे हम भून दी कहते हैं, यह आपको असानी से बजार में मिल जाएगी, साथी में इसमें एड़ करी हूँ, सबजी मसाला, थोड़ी सी हीम, थोड़ी सी हल्डी, अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब इसमें थोड़ा सा पानी का चीटा देखें, मैं इसको पाच निट के लिए ढग दूँगे, पाच मिल ओके हैं, तो ये देखिए, हमारी ममरी की सच्ची बनकर तयार है, इसे आप ममरी दो प्याजा भी कह सकते हैं, तो आपको ये मेरी यूज़, और तो आपको ये मेरी यूनिक रेसिप कैसी लगी, कैसे मुझे कमेट्स करके ज़रूर बताए गा, आप इसे साधी रोटी के साथ पराठी के साथ और या आप इसे पूरी के साथ भी खा सकते हैं यह बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही आसानी से बन जाती है तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राइ करिएगा फिर मिलूंगी किसी नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई एंड टेक कियर